नमस्कार साथियों, एक छोटी सी कहानी है एक राजा और उसके एक सैनिक की। सैनिक बड़ा आध्यात्म प्रवृत्ति था। उनको ईश्वर के निर्णय पर पूर्ण विश्वास रहता था। वो हमेशा एक ही कथन कहता था, जो हुआ अच्छा हुआ। तो एक दिन राजा और सैनिक जंगल गए भ्रमण करने के लिए। तो दुर्भाग्यवश राजा की उंगली में कांटा चुभ गया। जैसे ही कांटा चुभा राजा की उंगली में, वो उनके उंगली को क्षति पहुंचाना स्टार्ट कर दिया। क्षति कुछ इस प्रकार पहुँचाया कि उसके उंगली को काटना पड़ गया। अब वो सैनिक न चाहते हुए भी ये कह डाला कि जो हुआ अच्छे के लिए हुआ। इस बात पर राजा को बहुत गुस्सा आया और राजा ने उसको अपने घर जाने के लिए बोल दिया, राजमहल छोड़ने के लिए कह दिया। ज्यों ज्यों समय बीतते गया, साल दो साल, फिर राजा अपने सैनिकों के साथ शिकार के लिए फिर जंगल में निकला और शिकार करते करते वो अकेले इतना आगे निकल गया कि वो किसी दूसरे राज्य में पहुँच गया और दूसरे राज्य के कबीले के लोगों द्वारा अपने माता को, देवी माता को प्रसन्न करने के लिए बलि की आहुति देने वाले थे। उसी समय उन लोगों ने राजा को देखा और राजा को देखकर उनको पकड़ लिया ताकि अपनी आराध्य देवी माँ को वो लोग बलि दे सकें। जैसे ही उसको बलि देने वाले थे, वैसे ही उसके कटे हुए उंगली को देख लिए वो लोग। अब कटे हुए उंगली संपूर्ण अंग नहीं है उसका, इसलिए उसका बलि नहीं दे पाए। राजा को छोड़ दिया गया। अब राजा बचने के बाद खुशी खुशी अपने महल आया और उस जो पहले जो सैनिक था उसको बुलाया।
और उसको राज दरबार में पुनः स्थान दिया। लेकिन उनसे ये पूछा कि बता यार सैनिक या राज दरबारी, मेरा उंगली कटा था तो मेरे साथ तो अच्छा हुआ, जो हुआ अच्छा हुआ, पर आपके साथ कैसे अच्छा हुआ? तो राज दरबारी वो सैनिक बोलता है, हे राजन, अगर शिकार के समय मैं आपके साथ रहता तो वो तो आपकी बलि नहीं देते, क्योंकि आपका एक अंग भंग हो चुका था। लेकिन मैं संपूर्ण अंग रहता तो आपको छोड़ के वो मेरी बलि दे देते, इसलिए मैं भी बच गया। परमात्मा का निर्णय सार्वभौमिक है, सर्वमान्य है, अतः जो हुआ अच्छा हुआ। इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि परमात्मा का जो निर्णय है वो हमारे निर्णय से कहीं अधिक शक्तिशाली है, पावरफुल है और महत्वपूर्ण है। हमें ईश्वर के निर्णयों पर संदेह नहीं करना चाहिए। धन्यवाद साथियों।